हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका my study Dost YouTube channel पे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Golden Rules का पार्ट नंबर 12। इससे पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किए थे पार्ट 1 से लेके 11 तक, जिसमें बात की जाए रूल की तो हमने आपको 1 से लेके 57 रूल तक कंप्लीट करा दिए थे। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रूल नंबर 58 से। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। रूल नंबर 58 क्या है? जब भी आपको स्टार्टिंग में क्या दे रखा हो, it they रखा हो, उसके बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, यानी is are am was were has been have been आपको दे रखा हो, तो हम उसके बाद हमेशा सब्जेक्टिव केस का यूज़ करेंगे। हमेशा याद रखना, उसके बाद क्या आएगा, सब्जेक्टिव केस आएगा। एग्जाम में एग्जामिनर आपको ऑब्जेक्टिव केस लगा के देंगे, जो कि क्या है, गलत है। आपको हमेशा याद रखना है, जब भी आपको स्टार्टिंग में क्या दे रखा हो, it they रखा हो, उसके बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, यानी is are am was were has have has been have been आपको दे रखा हो, तो हम उसके बाद हमेशा सब्जेक्टिव केस का यूज़ करेंगे, ना कि ऑब्जेक्टिव केस का। आइए एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं ताकि आसानी हो समझने में। It was I who telephone the fire service. अब देखो यहाँ दे रखा है सब्जेक्टिव केस, जो कि बिल्कुल सही है। एग्जाम में एग्जामिनर आपको यहाँ मी देंगे, जो कि गलत है। आपको हमेशा याद रखना है कि हमको हमेशा सब्जेक्टिव केस यूज़ करना है, ना कि ऑब्जेक्टिव केस। तो इसका राइट क्या होगा, it was I who telephone the service. तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। नेक्स्ट रूल 59, इंटरोगेटिव सेंटेंस तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? फर्स्ट है W H word plus helping verb या modal plus subject plus main verb और लास्ट में क्या है, क्वेश्चन मार्क। आइए एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। वाई यानी W H word, helping verb यानी did, you यानी सब्जेक्ट, गो यानी main verb plus there question mark. I hope आप समझ गए होंगे। यानी स्टार्टिंग में जब भी आपको डब्ल्यू एच वर्ड दे, उसके बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, तो हम हमेशा एंड में क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। सेकंड एग्जाम्पल क्या है, what can do you for me, question mark. आइए डिस्कस करते हैं। सेकंड, हेल्पिंग वर्ब या modal plus subject plus main verb plus question mark. Can you do this question mark. अब देखो कैन क्या है, मॉडल है, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद क्या है, question mark. Did you go there. Rule number third जो कि क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। आपसे एग्जामिनर फर्स्ट या सेकंड रूल से क्वेश्चन पूछे या ना पूछे, पर रूल नंबर थर्ड से आपसे एग्जामिनर हमेशा 99% चांस है कि आपसे एग्जामिनर इसी रूल से क्वेश्चन पूछे। तो आप इसको ध्यान से देखिएगा क्या होता है। जब भी आपको डब्ल्यू एच वर्ड दे, उसके बाद क्या आ रहा हो, सब्जेक्ट आ रहा हो, उसके बाद क्या आ रहा हो, मॉडल, उसके बाद क्या आ रहा हो, मेन वर्ब, तो हम लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं लगाते। कब नहीं लगाते?
जब आपसे डब्ल्यू एच वर्ड दे उसके बाद क्या आ रहा हो, सब्जेक्ट आ रहा हो। यानी अगर डब्ल्यू एच वर्ड के बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, तो हम लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। और यदि हेल्पिंग वर्ब से पहले क्या आ रहा हो, सब्जेक्ट आ रहा हो, तो हम क्वेश्चन मार्क नहीं लगाते। आइए डिस्कस करते हैं एग्जाम्पल ताकि आसानी हो समझने में। My father asked me what she could do for me. अब देखो व्हाट यानी डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद सब्जेक्ट she, उसके बाद मॉडल could, उसके बाद मेन वर्ब यानी डू। तो I hope आप समझ गए होंगे। इसके भी कुछ अलग पार्ट हैं, उनको भी हम डिस्कस करते हैं। डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद main verb. I don't know where यानी डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब is, उसके बाद मेन वर्ब। तो I hope आप समझ गए होंगे। सी क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद main verb. The teacher asked the student where the post office was. तो भाई सौ बातों की एक बात, जब भी आपको स्टार्टिंग में क्या दे, डब्ल्यू एच वर्ड दे, उसके बाद क्या दे, हेल्पिंग वर्ब दे, तो हम लास्ट में लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। और यदि आपको डब्ल्यू एच वर्ड दे उसके बाद क्या दे, सब्जेक्ट दे, तो हम लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे। मैं एक बार रिपीट करा देता हूं ताकि आपको आसानी हो समझने में। जब भी आपको स्टार्टिंग में डब्ल्यू एच वर्ड दे रखा हो, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब दे रखा हो, तो हम लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। और यदि स्टार्टिंग में आपको डब्ल्यू एच वर्ड दे रखा हो, उसके बाद दे रखा हो सब्जेक्ट, तो हम लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे। I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 60, प्रेपोजिशन से पहले आने वाला शब्द ही वाक्य का सब्जेक्ट होता है। कभी भी प्रपोजिशन के बाद आने वाला शब्द सब्जेक्ट नहीं हो सकता। आइए एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं ताकि आसानी हो समझने में। तो मैंने अभी आपको क्या बताया कि प्रपोजिशन से पहले आने वाला शब्द ही क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। प्रपोजिशन से बाद में आने वाला शब्द सब्जेक्ट नहीं होता। कौन सा होता है सब्जेक्ट? जो प्रपोजिशन से क्या हो, पहले हो। तो इसका सब्जेक्ट क्या है, नॉलेज है। तो हमने इसलिए सिंगुलर वर्ब यूज़ में ली है इज। हम यहाँ लैंग्वेजेस देखकर प्लूरल वर्ब यूज़ में नहीं लेंगे, क्योंकि अभी आपको मैंने बताया कि प्रपोजिशन से पहले आने वाले शब्द ही क्या होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं। बाद में कुछ भी आए वो सब्जेक्ट नहीं है, जो प्रपोजिशन से पहले दे वही क्या है, सब्जेक्ट है। और नॉलेज क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हमने सिंगुलर वर्ब यूज़ में ली है। I hope आप इस रूल को समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। नेक्स्ट रूल क्या है, रूल नंबर 61, गॉड शब्द का प्रयोग सर्वशक्तिमान ईश्वर के लिए किया जाए तो इससे पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता। आइए एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं ताकि आसानी हो समझने में। God is omnipotent, God helps those who help themselves, God is omnipresent. तो आप हमेशा याद रखना, जब भी गॉड शब्द का प्रयोग भगवान यानी ईश्वर के लिए किया जाए तो हम इससे पहले कभी भी कोई भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करते, चाहे वो ए हो, एन हो, दा हो, हम कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करेंगे। डिस्कस करते हैं नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 62।
Name of a book, novel, the Arabian Nights, Gulliver Travels. Name of a country, the West Indies, the United States. Name of a game, billiards, darts, draughts. Name of a movie, Three Idiots, Rowdy Rathore. Name of a disease, rickets, measles, mumps. इन सभी के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे। आप ये मत समझना कि भाई बिलियर्ड्स में लग रही है एस तो भाई ये प्लूरल सब्जेक्ट है, नहीं भाई ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हम इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे। अब ये मत समझना थ्री इडियट्स, इडियट्स में लग रही है एस तो भाई ये प्लूरल है, नहीं भाई ये एक मूवी का नाम है जो कि क्या है, सिंगुलर है, तो हम इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे। अब आप ये मत समझना रिकेट्स में लग रही है एस तो ये प्लूरल सब्जेक्ट है, नहीं ये आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हम इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे। I hope आप समझ गए होंगे। आइए डिस्कस करते हैं एक एग्जाम्पल ताकि आपको आसानी हो समझने में। Gulliver Travels is indeed an interesting book. अब देखो यहाँ दे रखा है गुलिवर ट्रेवल्स, अब आप ये मत समझना ट्रेवल्स में लग रहा है एस तो प्लूरल सब्जेक्ट है, नहीं भाई ये एक नोवेल का नाम है, तो भाई एक नोवेल क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हम इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे जो कि एकदम बिल्कुल सही दे रखा है। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। नेक्स्ट रूल 63, यदि मैन तथा वुमन शब्द का प्रयोग व्यापक अर्थों में किया जाए तो इससे पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता। एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं ताकि आसानी हो समझने में। Man is mortal, man is a social animal, woman is a man's mate. भाई जो सेकंड वाला एग्जाम्पल है man is a social animal, ये आपसे एग्जाम में कई बार ये वाला एग्जाम्पल पूछा जा चुका है। कैसे पूछते हैं मैं आपको बताता हूँ। स्टार्टिंग में दे देंगे डैश, बोलेंगे man is a social animal, आपको आर्टिकल फिल करना होगा, ए आएगा, एन आएगा, द आएगा या कोई भी नहीं आएगा, तो आपको टिक करना है, कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा। ज़्यादातर स्टूडेंट्स ए या द फिल करके आ जाते हैं, जो कि क्या है, गलत है। हमें man is a social animal से पहले कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करना। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। चलते हैं, डिस्कस करते हैं आगे। एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, the power of media in our country are interesting day after day, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका, आराम से सोचिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो भाई ऑप्शन नंबर सी में एरर होगा। हम यहाँ आर का नहीं इसका यूज़ करेंगे, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया प्रपोजिशन से पहले आने वाला शब्द ही क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, बाद वाला सब्जेक्ट नहीं होता। तो the power क्या है, सिंगुलर है, तो हम इसलिए सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब का। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो इसका राइट क्या होगा, the power of media in our country is interesting day after day. तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, It is him who takes the decision in our office, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर ए में एरर है। मैंने अभी आपको बताया, जब भी आपको स्टार्टिंग में क्या दे, इट दे, उसके बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, तो हम उसके बाद हमेशा सब्जेक्टिव केस यूज़ में लेते हैं। यहाँ दे रखा है ऑब्जेक्टिव केस जो कि गलत है। इसका राइट क्या होगा, it is he who takes the decision in our office. तो आपको हमेशा याद रखना है, जब भी आपको स्टार्टिंग में क्या दे, इट, उसके बाद क्या आ रहा हो, हेल्पिंग वर्ब आ रहा हो, तो हम उसके बाद हमेशा सब्जेक्टिव केस यूज़ में लेते हैं, ना कि ऑब्जेक्टिव केस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। The Arabian Nights are still a great favourite, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर बी में एरर है। हम यहाँ आर का नहीं इसका यूज़ करेंगे, क्योंकि द अरेबियन नाइट्स क्या है, एक पूरी एक नोवेल है, तो ये क्या है, एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हम इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब का। तो इसका राइट क्या होगा, the Arabian Nights is still a great favourite. तो आई होप आप समझ गए होंगे। डिस्कस करते हैं question number four, he is both intelligent as well as industrious, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। ये भाई आपका प्रीवियस क्वेश्चन है, यानी जो टॉप 200 में पिछले वाले कॉन्सेप्ट कराए हैं उनसे रिलेट ये क्वेश्चन है, तो आपका प्रीवियस यानी जो पढ़ा है उसका एक बार रिवीजन हो जाएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर सी में एरर है, क्योंकि बोथ के साथ हम क्या यूज़ लेते हैं, एंड यूज़ लेते हैं, ना कि एज वेल एज। तो इसका राइट क्या होगा, he is both intelligent and industrious. तो आप हमेशा याद रखना बोथ के साथ एंड का यूज़ करते हैं, ना कि एज वेल एज का। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। The party is from seven P M and nine P M, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर सी में एरर है। हम यहाँ एंड का नहीं टू का यूज़ करेंगे, क्योंकि फ्रॉम के साथ हम हमेशा टू का यूज़ करते हैं, ना कि एंड का। तो इसका राइट क्या होगा, the party is from seven P M to nine P M. तो यहाँ से एंड नहीं टू आएगा, क्योंकि फ्रॉम और टू का क्या चलता है, जोड़ा चलता है। तो भाइयों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना। तो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय।